हेलो डियर फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल ब्यूटिफल वर्ल्ड आज की इस वीडियो में हम जानकारी लेकर आए हैं कि यदि कोई व्यक्ति अपने सपने में भगवान शिरी कृष्ण के बाल रूप के दर्शन करता है तो व्यक्ति को इस सपने का क्याफल मिलता है बत का सामना करना पड़ सकता है अपने सपनों के पीछे चुपे हुए संकेतों को समझ कर हम अपने आने वाले भविश्य के बारे में काफी हद तक बिलकुल सही अनुमान लगा सकते हैं सपने सास्तर के अनुसार यदि कोई व्यक्ति अपने सपने में भगवान श्री कृष्ण के बाल रूप के दर्शन करता है तो इसे एक बेहद ही शुब और सकारात्मक फल देने वाला सपना कहा गया है यह सपना इस बात का संकेत होता है कि अब व्यक्ति के जीवन में कोई शुब कारे जरूर होगा व्यक्ति के जीवन में चली आ रही पुरानी परेशानियों का बाधाओं का अंतु होने का समय आ गया है इस बात का भी यह सपना संकेत होता है यदि व्यक्ति का उसके घर परिवार में लिस्तिदारों से किसी प्रकार का कोई मद्भेद चला आ रहा था तो अब उन मद्भेदों का अंत होगा और व्यक्ति के लिस्तों में सुधार होगा इस बात का भी यह सपना संकेत होता है इसके अलावा यदि कोई गर्भवती इस्तरी अपने सपने में भगवान श्री कृष्ण के बाल रूप के दर्शन करती है तो यह सपना उस इस्तरी को इस बात का संकेत देता है कि उसे आने वाले समय में एक नटखट पुत्र की प्राप्ती होगी तो यह होता है सपने में भगवान श्री कृष्ण के बाल रूप के दर्शन करने का मतलब उमीद है आप लोगों को जानकारी पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने सपनों का बिलकुल सही मतलब जानने के लिए हमारे इस चैनल से जरूर जुड़ें और चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू